हलो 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 वेलकम फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम अपने दुकान का नाम या कुछ ऐसा बाइड डिफॉल्ट टाइटल अगर आप अपने स्लिप पर बिल के स्लिप पर प्रिंट करना चाहते हैं तो कैसे प्रिंट करेंगे ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और बात कर लेते हैं कि प्रिंट हम कैसे करेंगे तो सबसे पहले अल्ट के साथ पी प्रेस कर दीजिए शॉर्टकट की है ठीक है तो यहां पर अल्ट के साथ पी प्रेस कीजिए या यहां पर देख सकते हैं प्रिंट लिखा तो यहाँ पर हमें current ही document, current ही slip को print करना है तो यहाँ से इस पर click कर देता हूँ, अब इस तरह का interface आपके सामने आएगा, जिसमें आप से पूछा जा रहा है कि क्या आप preview देखना चाहते हैं, या कुछ configure करना चाहते हैं, तीन चीज़ें आपको दिखाई पड़ेंगी, configure, preview, print, तो अगर आप print लेना चाहते हैं, तो keyboard से सिर्फ P प्रेस कीज़ें, अगर preview देखना चाहते हैं, तो I प्रेस कीज़ें, अगर कुछ और भी configure करना चाहते हैं, तो आप प्रेस करजी C, तो हमें प्रेस करना है C, तो जैसे ही C प्रेस करेंगे, तो इस तरह का एक interface आपके सामन हो जाएंगी, ठीक है, जैसे ही है, यहाँ पर नीचे बढ़ेंगे, तो इस देख सकते हैं, सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ रहे हैं, यहाँ पर title में आ रहा है invoice, हम यहाँ पर आते हैं, और यह हमें invoice नहीं चाहिए, इस पर double click कर दीजिए, हम यहाँ पर रखेंगे देखें, मैं क्या रखता हूँ, जैसे मेरे institute का नाम है, the shine in institute, तो यहाँ पर लिखता हूँ, the shine in computer institute, यह लिख दिया, अगर subtitle देना चाहते हैं, तो वो भी दे सकते हैं, फिलाल मैं इसको छोड़ता हूँ, interface करता हूँ, interface करता हूँ, interface करके और इसको करवा लेता हूँ, अब हम इसका preview देखेंगे, तो चलिया, यह preview देखते हैं इसका, यहाँ से preview पे click कर दिया है हमने, अब देखते हैं इसका preview, कि preview कैसा आया हुआ है, तो यहाँ पर इसको zoom पे लेता हूँ, मैं थोड़ा, तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे उपर क्या print होकर आया है, मेरे institute क अगर आप अपने दुकान का नाम प्रिंट करना चाहते हैं, तो दुकान का नाम भी दे सकते हैं, तो उमीद करता हूँ, यह छोटी शी short वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी, अगर वीडियो पसंद आती हो, तो इसको share कर सकते हैं, आपके कोई सवाल हो, तो comment box में पू